यहेजकेल भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय पाँच। यहेजकेल भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय पाँच। और हे मनुष्य के संतान, एक पैनी तलवार ले और उससे नाव के छुरे के काम में लाकर अपने सिर और दाढ़ी के बाल मूंड डाल। तब तौलने का कांटा लेकर बालों के भाग कर। जब नगर के घिरने के दिन पूरे हो, तब नगर के भीतर एक तिहाई आग में डालकर जलाना और एक तिहाई लेकर चारों ओर तलवार से मारना और एक तिहाई को पवन में उड़ाना और मैं तलवार खींचकर उनके पीछे चलाऊँगा। तब इनमें से थोड़े से बाल लेकर अपने कपड़े की छोर में बांधना, फिर इनमें से भी थोड़े से लेकर आग के बीच डालना कि वे आग में जल जाए। तब उसी में से एक लव भड़क कर इसराइल के सारे घराने में फैल जाएगी। प्रभु यहोवा यो कहता है, यरूशलेम ऐसी ही है। मैंने उसको अन्य जातियों के बीच में ठहराया और वह चारों ओर देशों में घिरी है। उसने मेरे नियमों के विरुद्ध काम करके अन्य जातियों से अधिक दुष्टता की और मेरी विधियों के विरुद्ध चारों ओर के देशों के लोगों से अधिक बुराई की है, क्योंकि उन्होंने मेरे नियम तुच्छ जाने और वे मेरी विधियों पर नहीं चले। इस कारण प्रभु यहोवा यो कहता है, तुम लोग जो अपने चारों ओर की जातियों से अधिक हुल्लड़ मचाते और न मेरी विधियों पर चलते, न मेरे नियमों को मानते और अपने चारों ओर की जातियों के नियमों के अनुसार भी न किया, इस कारण प्रभु यहोवा यो कहता है, देख, मैं स्वयं तेरे विरुद्ध हूँ और अन्य जातियों के देखते मैं तेरे बीच न्याय के काम करूँगा और तेरे सब घिनौने कामों के कारण मैं तेरे बीच ऐसा करूँगा जैसा न अब तक किया गया है और न भविष्य में फिर करूँगा। सो तेरे बीच लड़के बाले अपने अपने बाप का और बाप अपने अपने लड़के बालों का मांस खाएगा और मैं तुझको दंड दूँगा और तेरे सब बचे हुओं को चारों ओर तीतर बीतर करूँगा। इसलिए प्रभु यहोवा की यह वाणी है कि मेरे जीवन की सौगंध, इसलिए कि तू मेरे पवित्र स्थान को अपनी सारी घिनौनी मूर्तों और अपने सारे घिनौने कामों से अशुद्ध किया है, मैं तुझे घटाऊँगा और तुझ पर दया की दृष्टि न करूँगा और तुझ पर कुछ भी कोमलता न करूँगा। तेरी एक तिहाई तो मरी से मरेगी और तेरे बीच भूख से मर मिटेगी और एक तिहाई तेरे आसपास तलवार से मारी जाएगी।
और एक तिहाई को मैं चारों ओर तीतर बीतर करूँगा और तलवार खींचकर उनके पीछे चलाऊँगा। इस प्रकार से मेरा कोप शांत होगा और अपनी जलजलाहट उन पर पूरी रीति से भड़काकर मैं शांति पाऊँगा। और जब मैं अपनी जलजलाहट उन पर पूरी रीति से भड़का चुकूं, तब वे जान लेंगे कि मुझ यहोवा ही ने जलन में आकर यह कहा है, और मैं तुझे तेरे चारों ओर की जातियों के बीच सब बटोहियों के देखते हुए उजाड़ूँगा और तेरी नामधराई कराऊँगा। सो जब मैं तुझको कोप और जलजलाहट और रिसवाली घुड़कियों के साथ दंड दूँगा, तब तेरे चारों ओर की जातियों के सामने नामधराई, ठट्टा, शिक्षा और विस्मय होगा, क्योंकि मुझ यहोवा ने यह कहा है। यह उस समय होगा जब मैं उन लोगों को नाश करने के लिए तुम पर महँगी के तीखे तीर चलाकर तुम्हारे बीच महँगी बढ़ाऊँगा और तुम्हारे अन्न रूपी आधार को दूर करूँगा, और मैं तुम्हारे बीच महँगी और दुष्ट जंतु भेजूँगा जो तुम्हें निसंतान करेंगे, और मरी और खून तुम्हारे बीच चलते रहेंगे, और मैं तुम पर तलवार चलाऊँगा। मुझ यहोवा ने यह कहा है।